हेलो दोस्तों, Crochet craft की दुनिया में welcome. आज के इस वीडियो में हम क्रोशे से एक pajama या पैंट जो भी आप कहते हैं वो बनाना सीखेंगे। देखिए, ये मैंने एक तीन महीने के एक बच्चे के लिए बनाया है। तो इसको मैंने एक्चुअली एक टॉप मैंने मैंने पहले वीडियो में एक बनाया था जो sweater या टॉप जिसे कहते हैं, ये भी तीन महीने के बच्चे के लिए है। तो इसके आ, इसके लिए मैंने इस तरह का एक सेट जैसे बनाया है। तो ये था मेरा एक pajama. तो ये तीन महीने के लिए है। इसको आप किसी भी बच्चे के लिए बना सकते हैं। और इसको ये जो वेस्ट है उसको आप ऐसे डोरी से से टाइट या लूज कर सकते हैं। तो ये बनाना सीखेंगे। तो इसके लिए आपको क्या चाहिए होगा कि आपके पास अगर पुराना कोई I mean जो आप जिसके लिए बना रहे हैं वो जिस तरह का पैंट जो पहनता है, अगर उसका पैंट आप आपके पास हो, पैंट लेगिंग्स या जो भी है, तो अगर वो आपके पास हो तो आप इसको बहुत अच्छे से बना सकते हैं। ये जो मेरे पास है ये एक मई एक साल के ऊपर के लिए है। तो इसको मैंने थोड़ा बेस बना के बनाया था। तो देखिए, इसको हम ऐसे लगाएंगे। तो ये हम पहले अपना आ, ये फर्स्ट रो ये पट्टी बनाएंगे। तो आपको जो भी आप जिसके लिए बना रहे हैं उसका एक pajama ले लीजिए और इसका ये राउंड पूरा मेजर कर लीजिए। तो उस हिसाब से हम इसे बनाएंगे। और साथ ही में जब बनाएंगे तो आपको ये सीट का भी मेजरमेंट चाहिए होगा, क्योंकि अगर आप डायपर डालते हैं या कपड़ा डालते हैं तो वो स्पेस भी होना चाहिए। तो ये मेजरमेंट भी आपको आ, आपको जानना होगा। और साथ ही में जो लेंथ आप चाहिए वो भी आपको पता होना चाहिए, तब हम इसे बना सकते हैं। ये तीन महीने के लिए बनाया है, मगर मैं बताऊंगी आप हर किसी जिस किसी के लिए भी बना रहे हैं उस साइज में हम इसे बहुत ही अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। तो देखते हैं इसे कैसे बनाएंगे। और साथ ही में इसे बनाने के लिए मैंने चार पॉइंट पाँच एम एम का हुक और four ply acrylic yarn लिया है। आप आ, कोई भी बेबी यार्न यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सॉफ्ट रख लीजिए, ठीक है। तो देखते हैं इसे कैसे बनाएंगे। तो इसे कैसे बनाएंगे देखते हैं। इसे हम पहले एक स्लिप not से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ मैं एक स्लिप not डालूंगी और उसके बाद चेन स्टिचेस। अब चेन स्टिच आपके वेस्ट के लेंथ के हिसाब से होगा, तो आप अपना वेस्ट मेजर कर लीजिए और उसे थोड़ा सा ज़्यादा, एक इंच या आधा इंच ज़्यादा रख लीजिए। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे आप चेन स्टिचेस बनाइए। और आपको चेन स्टिच बनाने के बाद फर्स्ट और लास्ट स्टिच को जॉइन करना है। तो क्या होगा कि जब आप चेन स्टिचेस से बनाएंगे तो शायद ये मुड़ जाए। तो आप क्या कर सकते हैं, थोड़ी दूर में बनाने के बाद आप, मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि आप अपने फर्स्ट चेन में इसको फिर से ले लीजिए देखिए इस तरह से, और फिर ये जो लूप है इसमें ऐसे बनाते जाइए। तो क्या होगा, हमारा ये चेन जो है बिल्कुल भी मुड़ेगा नहीं। तो मैं ऐसे देखिए इस तरह से आप चेन बनाते जाइए। मैं बनाती हूँ और दिखाती हूँ इसे कैसे स्लिप स्टिच करते हैं। तो देखिए यहाँ मैंने थोड़े चेन स्टिचेस बना लिए हैं और इसको हम स्लिप स्टिच से जॉइन कर लेंगे। इसको ऐसे ले लिया और इसको हम यहाँ से फर्स्ट और लास्ट स्टिच को जॉइन करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ मेरे पास ये ये नाइन टू ट्वेल्व मंथ्स का है और ये मैं थ्री मंथ्स के लिए बना रही हूँ। तो अगर आप इसको ऐसे पकड़ लेंगे तो ये ऑलमोस्ट यहाँ तक आ जाएगा। तो आपका जितना भी है, ये मैंने थोड़ा छोटा बना रही हूँ, आपका जितना भी है उस हिसाब से आप इसको बना लीजिए। तो ये मेरा वेस्ट बैंड बैठ जाएगा, ठीक है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है उसको जाने के लिए हम क्या करेंगे, हम एक चेन स्टिच बनाएंगे और ये चेन स्टिच सिर्फ एक टर्निंग चेन होगा। इसको हम सिंगल क्रोशे डबल क्रोशे से कुछ नहीं काउंट करेंगे, ये सिर्फ हमारा एक टर्निंग चेन है। अब इसके बाद जो आपका पहला जो स्टिच है देखिए वहाँ हम एक डबल क्रोशे बनाएंगे पहले स्टिच में। इसको ऐसे ले लिया, इसको यहाँ से डालेंगे और एक डबल क्रोशे। अगर आपको डबल क्रोशे सब नहीं पता है तो मैंने बिगनर्स का एक सीरीज़ किया था, तो उसमें आप देख सकते हैं। मैं एक एक बार दिखा देती हूँ आपको। अपने यार्न को ऐसे यार्न ओवर लेना है और जिस स्टिच में आप डबल क्रोशे बनाए उसमें डाल दीजिए, फिर से यार्न ओवर करके ऐसे निकालेंगे, फिर यार्न ओवर करेंगे, पहले दो लूप में से निकालेंगे, फिर यार्न ओवर करके दूसरे दो लूप में से। तो ये बन गया हमारा डबल क्रोशे। तो इस तरह आपको इस पूरे रो में एक डबल क्रोशे हर एक स्टिच के ऊपर बनाना है। तो हमारा फर्स्ट राउंड डबल क्रोशे पूरे रो में, तो इस तरह आप इस पूरे राउंड में एक डबल क्रोशे बना दीजिए। मैं भी बनाती हूँ और दिखाती हूँ, इसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, ठीक है। तो ऐसे बनाते जाइए यहाँ से इस पूरे राउंड तक। तो देखिए यहाँ मैंने इस पूरे राउंड में एक डबल क्रोशे कर लिया है। अब इसके बाद जो हमारा पहला डबल क्रोशे था उसके जो ऊपर का स्टिच है उसमें हम एक स्लिप स्टिच लगा देंगे और इसको इस राउंड को कंप्लीट कर देंगे। मैं एक बात बताना भूल गई थी, जब भी आप चेन स्टिच बना रहे हैं तो एक बात का ख्याल रखिए कि वो chain stitch multiples of two में हो, जैसे चालीस या सिक्सटी, एटी जो भी है वो मल्टीपल्स ऑफ टू में होने चाहिए, क्योंकि जब हम अपने पैंट के लिए डिवाइड कर रहे होंगे तो आपको करेक्ट दो भागों में उसको डिवाइड करना है। तो चेन स्टिच भी मल्टीपल ऑफ टू में बना दीजिए, मैं कहना भूल गई थी। अब हम राउंड टू में जाएंगे, तो राउंड टू में जाने के लिए यहाँ फिर से हम एक चेन स्टिच लगाएंगे, ये हमारा टर्निंग चेन होगा। अब इसके बाद हम अपने जो पहला स्टिच है उसमें हम एक डबल क्रोशे बनाएंगे, उसके बाद हम एक चेन स्टिच लगाएंगे, फिर जो नेक्स्ट स्टिच है उसको हम स्किप करेंगे। देखिए इसको हम स्किप करेंगे और उसके नेक्स्ट में हम एक डबल क्रोशे डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ एक गैप बन गया। फिर हम एक चेन स्टिच करेंगे, एक स्टिच को स्किप करेंगे और जो नेक्स्ट का है उसमें हम एक स्टिच को छोड़ेंगे और उसके नेक्स्ट में हम डबल क्रोशे बनाएंगे। तो इसी पैटर्न को आपको रिपीट करना है, चेन स्टिच और डबल क्रोशे। तो एक को छोड़ेंगे और नेक्स्ट में डबल क्रोशे। तो इससे क्या होगा, हमें ऐसे होल्स मिल जाएंगे जिसमें से हम नाड़ा डाल सकते हैं, नाड़ा या स्ट्रिंग, जिससे हम अपने पैंट को टाइट कर सकते हैं। देखिए ऐसे इस तरह से गैप मिल जाएगा। तो आप तो देखिए इस पूरे राउंड में मैंने ऐसे होल का एक राउंड बना दिया है डबल क्रोशे और चेन स्टिच से। अब हम इस राउंड को फिनिश करने के लिए हमारे पहले जो डबल क्रोशे था उसमें हम एक स्लिप स्टिच लगा देंगे। तो यहाँ मैंने एक चेन स्टिच किया था लास्ट में, और ये जो हमारा पहले का जो डबल क्रोशे है उसके ऊपर हमें एक स्लिप स्टिच लगाना है और इस राउंड को हम फिनिश कर देंगे, ठीक है। तो ये बन गया हमारा सेकंड राउंड। अब थर्ड राउंड जाने के लिए हम फिर से एक चेन स्टिच बनाएंगे। अब क्या करना है, यहाँ फिर से हम एक डबल क्रोशे ही बनाएंगे। देखिए यहाँ पहले स्टिच में आपको एक डबल क्रोशे बनाना है। इस पूरे राउंड में, थर्ड राउंड में हमें हर एक स्टिच में एक डबल क्रोशे करना है। तो ये डबल क्रोशे हो गया। उसके बाद जो ये जो गैप है उसमें आप एक डबल क्रोशे बना दीजिए, ठीक है। अब इसके बाद जो यहाँ ऊपर का जो डबल क्रोशे है उसके ऊपर एक डबल क्रोशे बनाना है, फिर गैप में बनाना है। तो इसी तरह आपको इसको पूरा रिपीट करना है। तो अगर आपने फोर्टी सॉरी एटी चेन स्टिच से स्टार्ट किया था तो पहले राउंड में आपको अस्सी डबल क्रोशे मिलेगा, नेक्स्ट राउंड में आपको चालीस डबल क्रोशे मिलेगा और फिर से थर्ड राउंड में फिर से अस्सी। ठीक है, तो अगर आप इसको भी फिनिश करेंगे तो जितना आप डबल क्रोशे आपने फर्स्ट राउंड में किया था आपको थर्ड राउंड में भी उतना ही मिलेगा। तो थर्ड राउंड में आपको हर एक स्टिच में एक डबल क्रोशे बनाना है। देखिए डबल क्रोशे के ऊपर आप डबल क्रोशे बनाएंगे और ये जो चेन का जो गैप है उसमें भी आप डबल क्रोशे बनाते जाएंगे। ठीक है, तो मैं इसको कंप्लीट करती हूँ और दिखाती हूँ। तो यहाँ मैंने राउंड थ्री भी कंप्लीट कर दिया है, पूरा का पूरा डबल क्रोशे बना दिया है। अब मैं जो पहला डबल क्रोशे है उसमें मैं एक स्लिप स्टिच करके ये राउंड थ्री फिनिश कर रही हूँ। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये मेरा वेस्ट बैंड है। अब मैं उसका बॉडी दूसरा कलर से बना रही हूँ, पूरा का पूरा मैं रेड कलर से बना रही हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ इसको ज्वाइन कर रही हूँ। तो स्लिप स्टिच करने की बजाय आप जैसे भी कलर को ज्वाइन करते हैं वैसे कर सकते हैं। मैं यहाँ से ऐसे स्लिप स्टिच करके ये जो लास्ट का लूप है उसको मैं अपने रेड कलर से खींच लूँगी। तो इसको ऐसे ले लिया और यहाँ ये बैठ गया। उसके बाद यहाँ से भी ले लिया। आप जैसे आ, कलर चेंज करते हैं वैसे कर लीजिए। अब हम नेक्स्ट राउंड जाएंगे तो इसके लिए एक दो सॉरी हम सिर्फ एक चेन स्टिच करेंगे और चेन थ्री नहीं, सिर्फ एक चेन स्टिच जो हमारा टर्निंग चेन होगा। ठीक है, अब जो हमारा पहला जो डबल क्रोशे था उसके ऊपर हम एक डबल क्रोशे बनाएंगे। देखिए इस तरह से। फिर नेक्स्ट डबल क्रोशे के ऊपर डबल क्रोशे, इस तरह हमें इस पूरे राउंड में जो जैसे हमने थर्ड राउंड किया था वैसे ही हमें फोर्थ राउंड करना है, हर स्टिच के ऊपर एक डबल क्रोशे। तो ये फोर्थ राउंड को हमें आ, मुझे लगता है मिनिमम फाइव टाइम्स तो रिपीट करना होगा। मतलब देखिए दिखाती हूँ। तो ये मेरा round one, round two, round three, round four मैं कॉन्ट्रास्ट रेड कलर से कर रही हूँ। तो राउंड फोर में हर चेन के ऊपर मैं एक डबल क्रोशे बनाऊंगी। ठीक है, तो वो मेरा राउंड फोर होगा। तो राउंड फोर को हमें थोड़ी रोज में रिपीट करना होगा। मतलब हर एक स्टिच में एक डबल क्रोशे का जो राउंड है वो हमें थोड़े राउंड तक रिपीट करना होगा। देखिए तो अगर आप इसको ऐसे देखेंगे तो इसका पट्टी मैंने थोड़ा बड़ा बनाया है, तो ये हो गया। और उसके बाद आपको ये सीट तक अपने आ, इस राउंड को रिपीट करना है। तो ये तो तीन महीने, ये तो एक साल तक के लिए जाएगा, तो मुझे लगता है तीन महीने के लिए मुझे बस इतना ही करना होगा। यहाँ मेरा सीट होगा। तो जब तक मेरा ये राउंड यहाँ तक नहीं हो जाता, मुझे लगता है पाँच या छः राउंड ऑफ रेड रेड का डबल क्रोशे राउंड करना होगा। तो मैं मैं बताऊंगी मैंने कितने डबल क्रोशे का राउंड किया है, तो आप भी अपने सीट तक के आ, इसमें कर लीजिए। तो देखिए यहाँ तो यहाँ अगर मैं एक साल का लूँगी तो मेरा लेंथ इतना होगा ऊपर से यहाँ तक। तो यहाँ तक मैं करती हूँ और दिखाती हूँ नेक्स्ट स्टेप। तो देखिए यहाँ मैंने थोड़े रोज ऐसे कंप्लीट किए हैं। मैंने एक्चुअली यहाँ एट रोज ऐसे रेड का बनाया है। आप भी इसको ऐसे कंप्लीट कीजिए जब तक कि आपका वो पूरा का पूरा सीट कवर कंप्लीट ना हो जाए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम दो लेग्स का जो नीचे का भाग है उसको बनाएंगे। इसके लिए हमें क्या करना है, इसको दो इसमें डिवाइड करना है ताकि हम पैर का रीजन बना सके। तो इसलिए मैंने क्या किया है, जितना भी मेरा स्टिच था उसके आधे में मैंने जस्ट एक स्टिच मार्क लगा दिया है। तो अगर आपने पहला जो स्टिच था वो अगर आपने सौ में हंड्रेड चेन स्टिच से स्टार्ट किया था तो आप क्या कीजिए, उसका आधा फिफ्टी में एक स्टिच मार्क लगा दीजिए ताकि हम इसको ऐसे डिवाइड कर सके, यहाँ से एक, यहाँ से एक। तो जितना आपने किया था उसके आधे में हम इस रो को रिपीट करेंगे। तो अगर आपने वन ट्वेंटी में किया है, वन ट्वेंटी चेन स्टिच से स्टार्ट किया है तो आप सिक्सटी तक डबल क्रोशे कीजिए। तो यहाँ मैं एक चेन स्टिच लगाऊंगी और यहीं पर एक डबल क्रोशे करूंगी। देखिए इस तरह से सेम वही जो आपने पहले किया था उसको करना है सिर्फ आधे तक। तो मैं क्या करती हूँ, मैं यहाँ से लेके यहाँ जो जहाँ तक मैंने स्टिच मार्क लगाया है वहाँ तक मैं डबल क्रोशे करती हूँ। तो देखिए यहाँ मैंने आधे में डबल क्रोशे पूरा कर दिया था जब तक कि मेरा स्टिच मार्कर तक नहीं आया है। एक मिनट, लास्ट स्टिच एक और बार दे देती हूँ। तो आपने जितना चेन स्टिच किया था उसके आधे में डबल क्रोशे कीजिए। अब क्या करना है, अब आप इसको ऐसे फोल्ड कर दीजिए और जो पहला जो स्टिच था उसमें आप एक स्लिप स्लिप स्टिच बनाएंगे। तो आपको क्या करना है, आपको छोटा एक सर्कल बनाना है। तो ये मेरा पहला स्टिच था उसमें मैं एक स्लिप स्टिच लगा दूंगी। देखिए यहाँ से इसको हमने इस सर्कल को से क्लोज कर दिया है। अब आप क्या करेंगे, फिर से चेन स्टिच करेंगे और जैसे आपने बड़ा सर्कल किया था अब आप छोटे सर्कल में वर्क करेंगे। तो पहले स्टिच में डबल क्रोशे और उसके बाद हर एक स्टिच में एक डबल क्रोशे करके इस राउंड को भी कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से सेम प्रोसीजर रिपीट करना है, हर एक स्टिच में एक डबल क्रोशे। देखिए ऐसे। तो अगर आप देखेंगे तो ये हमारा एक पाव का एक गैप है, यहाँ हम फिर से बनाएंगे। तो आपको क्या करना है, आपको हर स्टिच में एक डबल क्रोशे करके ऐसे राउंड्स बनाने हैं और आपको जितना आपका लंबा पैर है उतना आपको ऐसे डबल क्रोशे का राउंड बनाना है। तो आप हर एक राउंड ऐसे बनाइए, पहले पहले स्टिच और लास्ट के स्टिच को स्लिप स्टिच से ज्वाइन करके राउंड बनाते जाइए। तो देखिए यहाँ मैंने थोड़े से रो कंप्लीट कर दिए हैं और मेरे लिए ये हाइट काफ़ी था तो मैंने यहाँ स्टॉप कर दिया है। तो यहाँ सिर्फ यही जो हमने बड़ा सर्कल किया था उसको मैंने आधा करके सेम डबल क्रोशे का रोज कंप्लीट किया है। साथ ही में मैंने यहाँ लास्ट में कलर चेंज करके यहाँ भी डबल क्रोशे किया, फिर यहाँ, फिर यहाँ। तो ऐसे मैंने इसको पूरा, आप चाहे तो पूरा एक कलर में कर सकते हैं या अगर आपको कलर चेंज करना है तो वो भी कर सकते हैं। अब हम इसका नेक्स्ट साइड बनाएंगे। तो उसके लिए आप फिर से एक नॉट बना लीजिए, slip stitch sorry slip knot बना के हम क्या करेंगे, जहां हमने ये देखिए इस स्टिच में जहां से हमने इसको डिवाइड किया था उसी में हम इसको यहाँ फिर से हम इसको डालेंगे, यहाँ डाल के यहाँ हम स्लिप स्टिच लगा देंगे और फिर हमें फिर से यहाँ डबल क्रोशे से स्टार्ट करना है। एक मिनट, तो यहाँ हम स्लिप स्टिच लगा के इसको ऐसे ज्वाइन करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद हमें एक चेन स्टिच बनाना है और फिर इसी स्टिच में डबल क्रोशे। इसके बाद इस रो में भी हम डबल क्रोशे बना देंगे। देखिए मैं यहाँ थोड़ा इसको कंप्लीट करती हूँ और वो लास्ट का स्टिच कैसे स्लिप स्टिच करते हैं वो थोड़ा दिखाती हूँ। तो आप इसका जो सेकंड पार्ट है इस पूरे राउंड में भी यहाँ तक डबल क्रोशे कर लीजिए। तो यहाँ इस राउंड में भी मैंने देखिए यहाँ पूरा डबल क्रोशे से बना दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये पहला स्टिच, ये लास्ट स्टिच और पहला स्टिच हम स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर लेंगे जहाँ हमने डबल क्रोशे का स्टिचेस किया था। देखिए इसको ऐसे हम इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे ताकि ये हमारा दूसरा लेग का गैप बन जाए। अब इसके बाद हम फिर से हम एक चेन स्टिच करेंगे और सेम हमें डबल क्रोशे का राउंड रिपीट करना है। तो इसे डबल ये बना दिया। अब इसके बाद हम यहाँ डबल क्रोशे बनाते जाएंगे, डबल क्रोशे का राउंड।
तो यहाँ चेन स्टिच और फिर हर एक स्टिच के ऊपर एक डबल क्रोशे। तो आप भी इसे पूरा सेम तरीके से रिपीट कर लीजिए, ठीक है, जब तक कि आपका वो दूसरे लेग के हिसाब से हाइट कंप्लीट ना हो जाए, ठीक है। तो मैं ये थोड़ा करती हूँ और फिर ये कैसा दिखता है वो फाइनल प्रोडक्ट दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ मैंने दोनों साइड भी कंप्लीट कर दिया है सेम डबल क्रोशे का स्टिच बना के, और यहाँ जैसे कहा था कलर भी थोड़ा चेंज कर लिया है। तो ये बन गया हमारा एक क्रोशे से पजामा या पैंट। अगर आपको लगता है यहाँ थोड़ा गैप है, होल जैसा लग रहा है, तो आप धीरे से इसे स्लाइड सी सकते हैं सेम कलर से। मेरा यहाँ बिल्कुल भी होल नहीं है तो ये ठीक आया है। अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ यहाँ देखिए अगर आप एक साइड में मेरा यहाँ सीम है तो मैं इसको ऐसे बैक साइड करके ये मेरा फ्रंट रहेगा। और मैंने यहाँ देखिए एक चेन स्टिच का थोड़ा रोज प्योर चेन स्टिच है तो ऐसे चेन स्टिच बनाया है। और मैं क्या करूँगी, यहाँ ये जो हमने यहाँ गैप्स डाला है उसमें मैं इसको आगे पीछे करके इसको बंद कर दूंगी ताकि हम इसका डोरी बना सकें। तो देखिए यहाँ मैंने इसको ऐसे लगा दिया है और आप इसको टाइट भी कर सकते हैं। देखिए ऐसे खींचेंगे तो आपका ये वेस्ट एडजस्ट हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये अच्छा लगा होगा और आप भी ज़रूर ट्राई करेंगे। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो अगले वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.